Hello everyone, my name is Hitendra Chaudhary and welcome to all of you to this session, जहां पे हम लोग करने वाले हैं आज 11th स्टैंडर्ड की Geography की NCERT का चैप्टर नंबर 5 और जिसका टाइटल है Natural vegetation. लेकिन हम यहाँ पे जो Natural vegetation की बात करेंगे वो सिर्फ इंडिया बेस्ड रहेगा कि इंडिया में Natural vegetation कितने टाइप की होती है, कितने तरह के फॉरेस्ट होते हैं, उसकी लोकेशन के बारे में बात करेंगे और फिर बाद में थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी के बारे में भी बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एक्चुअली Natural vegetation किसको बोलते हैं। देखिए, वेजिटेशन का मतलब हम सबको पहले से ही पता है, इट मीन्स हम लोग यहाँ पे फ्लोरा की बात कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे हम लोग फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं, वेजिटेशन की बात कर रहे हैं, प्लांट्स के बारे में बात कर रहे हैं। और नेचुरल का मतलब होता है जो अपने आप ग्रो करते हैं, जिसमें ह्यूमन का कोई भी रोल यहाँ पे नहीं होता, उसे कहते हैं Natural vegetation. तो it, it refers to the plant community that has been left undisturbed, मतलब उसको उसके हालत पे छोड़ दीजिए over a long period of time so as to allow its individual species to adjust themselves to climate and the soil condition as fully as possible. मतलब आप किसी जगह पे वहां पे जो Natural vegetation है, जो प्लांट कम्युनिटी के अंदर डिफरेंट स्पीसीज पाए जाते हैं, उसको बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत करिए बहुत लंबे समय तक। जब वो वहां के क्लाइमेट के हिसाब से, सोइल के हिसाब से अपना उस खुद अडेप्ट करता है और उसका जो नेचुरल करैक्टर होता है उसके अकॉर्डिंग जब वो ग्रो करती है तो उस वेजिटेशन को कहते हैं Natural vegetation. मतलब natural vegetation is that vegetation which has grown on itself without any disturbance. अब जब हम लोग इंडिया की बात करते हैं ना, इंडिया में वेजिटेशन की बहुत सारी वैरायटी पाई जाती है। इसका रीज़न है, क्या रीज़न है? क्योंकि इंडिया में जो फिजियोग्राफी है, जो क्लाइमेट है, वो भी तरह तरह का पाया जाता है। हिमालय पर अगर आप जाके देखोगे तो वहाँ पे आपको टेम्परेट वेजिटेशन मिलेगा। इवन हिमालय पर तो आपको टुंड्रा भी मिलेगा। वेस्टर्न घाट में जाओगे, अंडमान निकोबार में जाओगे, वहाँ पे आपको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मिलते हैं। डेल्टा रीजन में आप जाओगे आपको मैंग्रोव्स मिलते हैं। डेजर्ट में आप जाओगे आपको थोर्नी जो है ट्रीज मिलते हैं। तो इंडिया में डिफरेंट डिफरेंट तरह की Natural vegetation पाई जाती है, क्योंकि इंडिया में क्लाइमेट वाइज, सोइल की तरह से बहुत सारी यहाँ पे वेरिएशंस हैं, उस वेरिएशन के हिसाब से Natural vegetation पाई जाती है, एज सिंपल एज दैट। अब देखिए टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट, इंडिया में कितने टाइप के फॉरेस्ट पाए जाते हैं। पहला होता है हमारे पास यहाँ पे tropical evergreen and semi evergreen forest होता है, tropical deciduous, tropical thorn, mountain forest, littoral and the swamp forest. इसको हम लोग जो है थोड़ा यहाँ पे एक एक करके देखेंगे। ट्रॉपिकल एवरग्रीन।
ट्रॉपिकल का मतलब हम सबको पहले से ही पता है, जो कि tropic of Cancer, tropic of Capricorn के बीच में होती है, वो होती है आपकी ट्रॉपिकल एरिया। और जब हम लोग इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में क्या है, इंडिया का क्लाइमेट क्या क्लाइमेट होता है, मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट या फिर tropical monsoon type of climate. तो इंडिया का जो पूरा क्लाइमेट है वो ट्रॉपिकल टाइप का क्लाइमेट होता है। और यहाँ पे जो वेजिटेशन पाई जाती है तो डेफिनेटली वो भी ट्रॉपिकल वेजिटेशन होगी। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है, एवरग्रीन लिखा है। एवरग्रीन मतलब जैसे नाइनटीन सिक्सटीज़ के गाने होते थे ना, नाइनटीन सेवेंटीज़ के गाने होते हैं, उन्हें सदाबहार गाने कहते हैं। सदाबहार जो लता मंगेशकर और मुकेश, किशोर कुमार है ना, सदाबहार। इसी तरह से ये जो वेजिटेशन होती है ये भी सदाबहार वेजिटेशन होती है। ये जो जंगल होते हैं इन्हें हम लोग सदाबहार जंगल कहते हैं, क्योंकि ये हमेशा हरे भरे रहते हैं। यही इसका मेन रीजन है। कहाँ पाए जाते हैं, लोकेशन देख लेते हैं। Western slope of the Western Ghat. हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि वेस्टर्न घाट के वेस्टर्न साइड में एक्सेसिव रेनफॉल होता है, 200 से लेके 400 सेंटीमीटर होता है, ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है। तो क्योंकि वहां पे एक्सेसिव रेनफॉल होता है और टेम्परेचर भी वहां पे अच्छा खासा होता है, तो इसलिए वहां पे एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। नॉर्थ ईस्ट रीजन में आपका मेघालय वगैरह हो गया, नॉर्थ ईस्ट रीजन में पाए जाते हैं। अंडमान निकोबार में भी आपके जो है ये जो है सदाबहार वन यानी कि एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट जहाँ पे पाए जाते हैं वहाँ पे दो कंडीशन फुलफिल करनी रहती हैं। पहली बात तो वहाँ का जो क्लाइमेट है वो गर्म होना चाहिए और ह्यूमिड होना चाहिए, मतलब काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर वहाँ पे होना चाहिए, रेनफॉल भी काफ़ी होना चाहिए। 200 सेंटीमीटर की रेनफॉल अगर प्रेसिपिटेशन वहाँ पे कम से कम हो रही है और टेम्परेचर अगर वहाँ पे 22 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास रहता है तो वहाँ पे आपको एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट देखने को मिलती है। एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट की करेक्टरिस्टिक्स होती है कि वहाँ के जो फॉरेस्ट होते हैं वहाँ अलग अलग लेयर्स में पाए जाते हैं। मतलब ग्राउंड पे कुछ झाड़ियाँ वाड़ियाँ आपको देखने को मिलती हैं, फिर मिड लेवल पे थोड़े बहुत प्लांट्स देखने को मिलते हैं। तो जैसे जैसे आपका जो है ऑल्टीट्यूड बढ़ता है आपको अलग अलग तरह की लेयर्स यहाँ पे नजर आती हैं। तो सबसे नीचे वाली लेयर होती है घास फूस होता है, यहाँ पे श्रब्स होंगी, है ना, श्रब वाली लेयर होती है। फिर एक आपकी मिडल लेयर आती है, कैनोपी लेयर आती है, अमरजेंट लेयर आती है, जो कि ऊपर ऊपर को देखने से आपसे पता चलता है जब आप इसको ऊपर से देखते हो, है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे जो आपको थोड़ा पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। आगे कहता है कि क्लोजर टू द जो ग्राउंड होती है घास वास पाई जाती है, क्रीपर्स, क्रीपर्स मतलब जो बेल पत्ती वगैरह होती है ना, जो पेड़ के ऊपर चढ़ जाती हैं, वो यहाँ पे पाई जाती हैं। और शॉर्ट स्ट्रक्चर्ड जो है ट्रीज यहाँ पे पाए जाते हैं। बहुत जो सबसे ऊपर वाली लेयर होती है, बहुत ऊंचे ट्री होते हैं, सिक्सटी मीटर तक जो है इनकी हाइट हो सकती है, उससे भी ज़्यादा जा सकते हैं। आगे कहता है there is no definite time time for the trees to shed their leaves, flowering and the fruition. मतलब देखिए ऐसा होता है ना के जो पेड़ पौधे होते हैं वो साल के किसी एक समय में हरे भरे होते हैं, दूसरे समय में अपनी पत्तियां वगैरह झाड़ देते हैं। जब वहाँ पे मॉइस्चर कम हो जाता है, वहाँ की जो हवा होती है वो ड्राई हो जाती है, सोइल के अंदर ड्राइनेस आ जाती है, तो उस केस में वो क्या करते हैं, पत्ते अपने झाड़ देते हैं, क्योंकि उनको सर्वाइव करना रहता है। देखिए पत्तों से क्या होता है, पत्तों से जो है ट्रांसपीरेशन होता है, है ना, ट्रांसपीरेशन होता है मतलब पेड़ जो है वो पानी को रिलीज करते हैं। लेकिन आप सोच के देखिए जब वहां पे पानी ही नहीं होगा तो पेड़ कहाँ से रिलीज करेंगे। तो जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर वहां पे होता है उसको बचाने के लिए पेड़ जो है अपने पत्ते झाड़ देते हैं ताकि वो सर्वाइव कर सके। लेकिन जब बारिश का मौसम आता है, मानसून वगैरह आता है, तो क्योंकि वहाँ पे पानी दोबारा से एक्सेस में हो जाता है तो पत्ते वहाँ फिर से हरे भरे हो जाते हैं, क्योंकि पानी की कमी है ही नहीं। तो ये पूरे का पूरा ना सर्वाइवल मैकेनिज्म होता है। लेकिन एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट के अंदर एक जो है बड़ी खास बात है, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट तरह के जो है पौधे पाए जाते हैं, ट्रीज पाए जाते हैं, और सबका सर्वाइवल मैकेनिज्म भी अलग-अलग तरह का होता है। तो ऐसा होता है जैसे मान लो कुछ पेड़ों ने जो है वो जनवरी में अपने पत्ते झाड़ दिए, कुछ ने मार्च में झाड़ दिए, कुछ ने अक्टूबर में झाड़ दिए, कुछ ने जून जुलाई में झाड़ दिए, तो ऐसा चलता है। तो पूरे का पूरा जंगल जो है वो एक समय में अपने पत्ते शेड नहीं करता है, कभी थोड़े बहुत करते हैं, कभी दूसरे करते हैं, कभी दूसरे करते हैं, कभी दूसरे करते हैं, लेकिन ऊपर से देखने पे आपको ये जंगल हमेशा हरे भरे दिखाई देते हैं। ठीक है, तो इसीलिए इनको जो है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट कहा जाता है। कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट खास स्पीसी यहाँ पे पाई जाती हैं, जैसे रोजवुड, महोगनी, एनी, एबोनी वगैरह। ठीक है, ये ये चीजें हो गई। ये तो हो गया आपका जो एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट है। एक और कैटेगरी हमारे पास पाई जाती है, वो उसको कहते हैं सेमाई एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो सेमी का मतलब होता है हाफ, पार्शियल, आधा अधूरा। तो डेफिनेटली ये जो एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट होते हैं वो आधे अधूरे ही हरे भरे होते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो रेन फॉरेस्ट, जो बारिश होती है, जो पानी बरसता है, प्रेसिपिटेशन होती है, वो थोड़ी सी कम होती है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट के कंपैरिजन में, है ना। तो less rainy part of the region में ये पाए जाते हैं। तो ये मिक्सचर होता है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट का और डेसिडियस फॉरेस्ट का मिक्सचर होता है। डेसिडियस फॉरेस्ट वो होता है जिसे पतझड़ के वन कहा जाता है, जो कि अपने पत्ते झाड़ देते हैं बेसिकली विंटर्स में, है ना, उस समय वो झाड़ देते हैं। तो ये दोनों का मिक्सचर होता है, तो इसी वजह से वो बोल रहा है, कहता है कि under growing climbers provide an evergreen character और these forest main ये जो मेन स्पीसी यहाँ पे पाए जाते हैं white cedar, hemlock and kale वगैरह। तो यहाँ पे देखिए जो पत्ते होते हैं ना बड़े वाले, वो अपने पत्ते झाड़ देते हैं, लेकिन जो नीचे जो छोटी मोटी झाड़ियाँ वगैरह होती हैं वो हमेशा हरी भरी रहती हैं, तो इसलिए इसे हम सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट बोलते हैं। अब देखिए इस डायग्राम कितना ज़बरदस्त दिया हुआ है। ये डायग्राम आपको बनाना भी है, एग्जाम में आ जाए तो वहाँ पे भी आप बना सकते हो, आपके जो नोटबुक है उसके अंदर भी आप इसको बना लीजिए। ये हमारे जो इंडिया में आपके फॉरेस्ट है डिफरेंट टाइप के, उसके डिस्ट्रीब्यूशन को दिखाता है। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि आपका जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, इस साइड में देखिए आप जाके, ठीक है, ये मेघालय, मणिपुर, नागालैंड वगैरह वो सारा पार्ट हो गया। उसके अलावा जो वेस्टर्न घाट्स वाला आपका जो रीजन हो गया है ना, ये आपके पाए जाते हैं कौन से फॉरेस्ट, आपके ट्रॉपिकल एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन, ठीक है, एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट होते हैं। उसके अलावा जो आपका ये थोड़ा सा लाइट कलर में ग्रे कलर का नजर आ रहा है, ये वाला जो रीजन, ये देखिए मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है, ये वाला जो रीजन आपको दोस्तों नजर आ रहा है, ये आपके हो जाते हैं डेसिडियस फॉरेस्ट, ठीक है। डेसिडियस फॉरेस्ट के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पे। आ, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, देखिए डेसिडियस फॉरेस्ट का मतलब, देखिए इंडिया में सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है, एरिया कवर करता है, वो डेसिडियस ट्री ही कवर करते हैं, ठीक है। मानसून फॉरेस्ट भी इनको कहा जाता है। तो डेफिनेटली जो इनका देखिए एवरग्रीन वाले में रेनफॉल कितना था, मोर देन 200 सेंटीमीटर। यहाँ पे जो रेनफॉल होता है वो होता है 70 से लेके 200 सेंटीमीटर। तो ये रेनफॉल की रेंज होती है। लेकिन 70 से 200 के बीच में भी एक और रेंज होती है। एक रेंज होती है आपकी 70 से लेके 100 सेंटीमीटर और दूसरी रेंज होती है 100 सेंटीमीटर से लेके 200 सेंटीमीटर। तो ये जो 70 टू 100 वाले सेंटीमीटर वाले होते हैं इसे कहते हैं ड्राई डेसिडियस, ठीक है। और जो ये 100 से 200 वाले कहते हैं इसे कहते हैं moist deciduous, moist deciduous. Moist का मतलब होता है कि यहाँ पे मॉइस्चर कंटेंट थोड़ा सा ज़्यादा होता है, ड्राई वाले में मॉइस्चर कंटेंट कंपैरेटिवली कम होता है। तो डेसिडियस फॉरेस्ट के अंदर दो रेंज होती हैं, ये आपको पता होने चाहिए। जैसा कि ऊपर हम लोग मैप में देख सकते हैं, ये जो मैंने थोड़ा रेडिश वगैरह ये कर दिया है, ये आपका पूरे का पूरा डेसिडियस पाया जाता है, ठीक है। कहीं कहीं पे ड्राई और कहीं कहीं पे मॉइस्ट, जहाँ पे रेनफॉल थोड़ा सा ज़्यादा होता है। देखिए तो मॉइस्ट वाले के इसने पहले ही बता दिया 100 टू 200 होता है। कहाँ पे पाया जाता है मॉइस्ट डेसिडियस? देखिए फुटहिल्स ऑफ हिमालय, हिमालय की तलहटी में पाया जाता है। मतलब आप इसको ये कह सकते हो कि जो आपका जो जो भाबर वाला रीजन होता है, जो तराई वाला रीजन होता है ना, वहां पे ये पाए जाते हैं। Eastern slope of the Western Ghat. अब वेस्टर्न घाट के दो स्लोप होते हैं, एक होता है ईस्टर्न साइड, एक होता है वेस्टर्न साइड। जो कि ईस्टर्न साइड जो थोड़ा सा का जो रेन शेडो टाइप का एरिया होता है उसके बारे में बेसिकली ये बात कर रहा है। और वेस्ट ईस्टर्न वेस्टर्न साइड में आपको पता ही है वहाँ पे तो एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं और उड़ीसा वगैरह में आपको ये पाया जाता है। यहाँ के जो सबसे मेजर स्पीसीज होते हैं वो कौन से होते हैं? मेजर स्पीसीज होता है टीक, साल, शीशम, हुरा, महुआ, आंवला, सी, सेलम, कुसुम एंड सैंडलवुड, ठीक है। ये थोड़े मेन स्पीसीज यहाँ के होते हैं। ड्राई डेसिडियस की बात करें तो hundred to seventy seventy to hundred centimetre होता है और ये कहाँ पे पाए जाते हैं थोड़ा सा देख लेते हैं। जो पेनिनसुलर इंडिया का थोड़ा बहुत जो रेनियर पार्ट होता है वहां पे पाए जाते हैं। उसके अलावा उत्तर प्रदेश के प्लेन्स में पाए जाते हैं, बिहार वगैरह में पाए जाते हैं। In the higher rainfall region of the peninsular plateau and the northern Indian plains, ठीक है, वहां पे ये पाए जाते हैं। और क्योंकि ये थोड़े से ड्राई नेचर के होते हैं इसीलिए ये इनका जो जो लैंडस्केप होता है ना वो पार्क लैंड के जैसा दिखता है। पार्क लैंड, पार्क लैंड का मतलब ये है कि कहीं कहीं भी आपको पेड़ दिखाई देते हैं, ज्यादातर आपको वहां पे झाड़ियां और घास वगैरह ही दिखता है। इस पार्क में ऐसा ही होता है ना, देखिए एक दो पार्क में दो चार पेड़ होते हैं इधर उधर साइडों में, बीच में जो है घास होती है, तो उसे पार्क लैंड लैंडस्केप कहते हैं। वही आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो open stretches in which the teak and the other tree intercepted with the patches of the grass. तो बीच बीच में किसी किसी पैच में आपको ग्रास देखने को मिलता है और कहीं कहीं पे आपको जो है टीक वगैरह के पेड़ देखने को मिलते हैं। इसे कहते हैं आपकी पार्क लैंड या फिर dry tempera dry tropical deciduous forest, ठीक है। और ये अपने पत्ते झाड़ देते हैं किसी पर्टिकुलर सीजन में, और तो वो थोड़ा आपको मैंने बता दिया। यहाँ पे जो जो पेड़ होते हैं वो कौन से होते हैं, टेंडू, पलास, अमलातस, बेल, खेर, एक्सलवुड वगैरह वो पाए जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा सदर्न पार्ट ऑफ राजस्थान में भी ये पाए जाते हैं, थोड़ा सा आप इसको भी देख लीजिएगा। तो लोकेशन वाइज भी हमें पता होना चाहिए कहाँ पे पाए जाते हैं, और मैप जैसा कि इसमें दिखा रखा है वहाँ पे ऑलरेडी आपको लोकेशन पता है। जो अगला हमारा आता है वो आता है ट्रॉपिकल थोर्न फॉरेस्ट। देखिए थोर्न का मतलब वही होता है, कांटा होता है ना, तो डेफिनेटली ये कहाँ पे पाए जाते हैं, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ड्राई कंडीशंस होती हैं, मॉइस्चर कंटेंट बहुत कम होता है, टेम्परेचर काफ़ी हाई होता है, वहाँ पे पाया जाता है। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है वो है रेनफॉल की। तो 50 सेंटीमीटर से भी कम रेनफॉल यहाँ पे पाया जाता है। अब इसकी लोकेशन एक बार देख लेते हैं, या एज इट इज़ लोकेशन आपकी एग्जाम में पूछी जाती हैं आपसे। जो साउथ वेस्ट पंजाब है वहाँ पाया जाता है, हरियाणा में, राजस्थान में, गुजरात में, मध्य प्रदेश के कुछ एरियाज में, उत्तर प्रदेश में ये पाया जाता है, ठीक है। यहाँ के जो पेड़ वगैरह होते हैं वो लीफलेस होते हैं, मतलब पत्ते वत्ते भैया उनके ऊपर होते नहीं हैं ना, जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में भी देख सकते हो नीचे। तो ये चीज़ें हो गई। तो यहाँ पे कौन कौन से पेड़ पाए जाते हैं, मतलब वेजिटेशन पाई जाती है, बबूल, बेर, वाइल्ड डेट पाम, खैर, नीम, खेजरी, पलास वगैरह यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। और जो टुसोकी ग्रास जो यहाँ पे पाया जाता है वो दो मीटर के जितना भी लंबा हो सकता है। तो ये नाम आपने याद रख लेना है, टुसोकी ग्रास, ठीक है। कहाँ पे पाया जाता है, ये आपका थोरनी फॉरेस्ट में पाया जाता है। लोकेशन आपने यहाँ पे देख ही लिया है। तो ये तो लोकेशन आपने क्या करना है, आपका जो एटलस है ना, उस एटलस के अंदर आपने ये फाइंड आउट करने हैं सभी के सभी रीजन। अगर एटलस में आपको ना भी मिले तो आपने कम से कम अपने नोटबुक के अंदर ये नोट्स में लिख लेना है कि कौन से फॉरेस्ट कौन सी एग्जैक्ट लोकेशन पे पाए जाते हैं। एग्जाम में they are going to ask you definitely. अगली जो हमारे पास फॉरेस्ट आता है वो आता है माउंटेन फॉरेस्ट। माउंटेन मतलब माउंटेन का वाला आप कह सकते हो, जो कि हायर ऑल्टीट्यूड पे होता है, हायर हाइट्स पे होता है, जैसा कि इसके नाम में ही लिखा हुआ है। और देखिए माउंटेन की खास बात होती है, माउंटेन की ये खास बात है, लैटिट्यूडनली जैसे आप इक्वेटर से लेके पोल्स की तरफ जाते हो तो क्या होता है, टेम्परेचर डिक्रीज होता है, और उसी तरह से आपको वेजिटेशन भी डिक्रीज, उसी तरह से नेचर चेंज होता है। इक्वेटर के ऊपर आपको एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। आप अगर पोलर रीजन में जाओ वहाँ पे आपको टुंड्रा वेजिटेशन देखने को मिलती है। बीच में अगर आप जो है फिफ्टी सिक्सटी लैटिट्यूड पे जाते हो आपको टेम्परेट टाइप ऑफ ग्रासलैंड देखने को मिलता है, बिकॉज वहाँ पे प्रेसिपिटेशन और टेम्परेचर के हिसाब से पाया जाता है। यही सेम तरीका जो है और इसी तरह की सेम वेजिटेशन की वेरिएशन आपको ऑल्टीट्यूड वाइज भी पाई जाती है। तो जब माउंटेन पे आप चढ़ाई करते हो तो माउंटेन के बॉटम में आपको जो है आपको मे मे भी आपको एवरग्रीन फॉरेस्ट भी मिल सकता है, डेसिडियस फॉरेस्ट भी मिल सकता है, लेकिन माउंटेन के जब थोड़ा सा और ऊपर जाते हो आपको टेम्परेट टाइप के फॉरेस्ट वेजिटेशन देखने को मिलता है। अगर आप माउंटेन के टॉप पे चले जाते हो आपको टुंड्रा टाइप की वेजिटेशन देखने को मिलती है। तो जो वेरिएशन आपको लैटिट्यूड नहीं इक्वेटर से पोल की तरफ देखने को मिलती है, वही सेम वेजिटेशन आपको माउंटेन्स पे बॉटम से लेकर टॉप तक भी मिलती है, क्योंकि सारा खेल यहाँ पे टेम्परेचर और और टेम्परेचर का होता है और रेनफॉल का होता है, तो उसी के हिसाब से यहाँ पे वो पाया जाता है, ठीक है। तो वही कहता है, देखिए कहता है in mountainous regions the decrease in the temperature with increasing altitude leads to corresponding change in the natural vegetation, ठीक है। देखिए वो कहता है ये। और उसके अलावा क्या कह रहा है, उसके अलावा कह रहा है कि जो माउंटेन फॉरेस्ट है, mountain forest can be classified into two types. दो तरह के माउंटेन फॉरेस्ट इंडिया में हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। पहले जो टाइप का होता है वो आपका हिमालय वाला रीजन आप समझ लीजिए, ठीक है, नदर्न माउंटेन फॉरेस्ट। और जो दूसरा होता है ये होता है हमारा सदर्न माउंटेन फॉरेस्ट, मतलब जब हम यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स की बात कर सकते हैं, हम यहाँ पे नीलगिरी हिल्स की बात कर सकते हैं, बेसिकली उसके बारे में बात कर रहा है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पे दोस्तों हिमालयन रेंज के बारे में, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे आप नीचे से ऊपर जाते हो आपको अलग तरह की वेजिटेशन देखने को मिलती है, तो अलग सक्सेशन आपको वेजिटेशन देखने को मिलता है। जो फुट हिल्स होती हैं आपकी, जो जो माउंटेन होती हैं उसकी तलहटी में आपको डेसिडियस फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। थोड़ा सा आप जैसे ऊपर जाते हो हंड्रेड से ले थाउजेंड से लेकर टू टू थाउजेंड मीटर तक, वहाँ पे आपको वेट टेम्परेट टाइप की वेजिटेशन आपको देखने को मिलती है, ठीक है। In the higher hills range in the north east India, जब आप नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बात करते हो, जब आप वेस्ट बंगाल की मतलब दार्जिलिंग दार्जिलिंग वाले रीजन की आप जब बात करते हो, आप जब उत्तरांचल की बात करते हो, वहां पे आपको क्या देखने को मिलता है, एवरग्रीन ब्रॉड लीफ ट्रीज आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसे नाम हो गया ओक या चेस्टनट, ये आपको देखने को मिलता है। 1500 से लेकर 1750 मीटर तक आपको पाइन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है। पाइन फॉरेस्ट आपको दिखा देता हूँ कैसे होते हैं। वैसे अगर आपने कभी माउंटेन वगैरह में यात्रा की है तो आपको पता ही चल गया होगा। तो ये आपको जो लेफ्ट हैंड में दिखाई दे रहा है ये है आपके पाइन फॉरेस्ट, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा और ऊपर आपको जाओगे तो आपको जो है दियोदार के पेड़ भी आपको देखने को मिलते हैं ना, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली ये जो राइट वाले हैं ये दियोदार के पेड़ हैं जो कि आपको देखने को मिलते हैं। उसके अलावा चिनार एंड द वॉलनट, ठीक है, ये सब भी पेड़ आपको देखने को मिलते हैं स्पेशली कश्मीर वाले रीजन में, और वहाँ के जो हैंडीक्राफ्ट वगैरह होता है ये भी वहाँ पे काफ़ी यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके अलावा जो ब्लू पाइन है और स्प्रूस, ये आपको देखने को मिलते हैं। थोड़े से और हाइयर ऑल्टीट्यूड भी आप जा, जा, जब जाते हो बाईस सौ मीटर से लेकर थ्री थाउजेंड मीटर तक आपको देखने को मिलता है ब्लू स्पर्स वगैरह, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, ये आपका जो है ब्लू स्पर्स आ जाता है इधर, है ना, और सिडार वगैरह आ जाता है। तो ये चीज़ें हो गई। थोड़ा सा और ऊपर जाते हो आपको अल्टाई अल्पाइन टाइप की फॉर देखने को मिलती हैं, जैसे आपका silver fir, juniper, pine, birch, rhododendron. Rhododendron basically जो पहाड़ों पे जो फूल पत्ती वगैरह होती है ना, ये देखिए आप देख सकते हो, ठीक है। ये ये ब्रूस हो गया आपका, ये जो फूल होते हैं ये आपके रोडोडेंड्रन हो गए, अच्छी खुशबू भी होती है इनकी। However, these pastures are used extensively for the transhumance by the tribe like the Gujjar, Bakarwal, Bhotia and Gaddis. ये ट्राइब आजकल काफ़ी न्यूज़ में भी हैं। देखिए जब थोड़ा सा आप हायर ऑल्टीट्यूड पे चले जाते हो, तीन हज़ार से चार हज़ार मीटर के ऊपर चले जाते हो, तो आपको ग्रासलैंड देखने को मिलती हैं, क्योंकि वहाँ पे वहाँ पे टेम्परेचर इतना कम होता है और प्रेसिपिटेशन भी कंपेरेटिवली काफ़ी कम होती है। वहाँ पे बड़े बड़े ट्रीज सपोर्ट नहीं कर सकती वहाँ की जो सोइल होती है, सोइल भी बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं होती है, लेकिन वो ग्रास को सपोर्ट करती है। और ग्रास कौन यूज़ करता है? ग्रास को यूज़ करते हैं वहाँ पे जो नोमैडिक हर्डर्स होते हैं, या फिर जो वहाँ पे you know खाना बदोश होते हैं, जो जानवरों को चराते हैं। तो कुछ ट्राइब्स हैं वहाँ पे उत्तराखंड में, हिमाचल में, लद्दाख वाले रीजन में आपको मिलती हैं, कश्मीर वाले रीजन में, Gaddis, Bakarwals, Bhotiyas and all that, वो उसका यूज़ करते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, समर के महीने में समर के महीने में माउंटेन में थोड़ा सा ऊपर की तरफ चले जाते हैं क्योंकि वहाँ पे घास होती है, अवेलेबल होती है। लेकिन विंटर के सीजन में ऊपर तो स्नोफॉल हो जाता है, घास खत्म हो जाती है, तो फिर थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं। तो ये जो, जो नोमैड्स होते हैं वहाँ पे, जो अपने जानवरों को चराते हैं, पास्चर्स की खोज में रहते हैं। मतलब पास्चर का मतलब ये समझ सकते हो, ग्रासलैंड की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये जब ऊपर से नीचे ट्रैवल करते हैं समर और विंटर में, इस प्रोसेस को कहा जाता है ट्रांस ह्यूमेंस, ठीक है। तो ये प्रो-, ये प्रोसेस भी थोड़ा सा आप याद रख लोगे। आ, वैसे तो मैंने आपको पहले भी इसके बारे में बताया था। क्या कहते हैं इसको? इसे कहते हैं ट्रांस ह्यूमेंस, ठीक है। Southern slope of the Himalaya carry a thicker vegetation because of the relatively higher precipitation. Himalaya का जो सदर्न स्लोप्स होते हैं यहाँ पे कंपैरेटिवली ज्यादा रेनफॉल होता है as compare to northern slopes, और क्योंकि हायर रेनफॉल यहाँ पे ज्यादा पाया जाता है, दैट इज वाई यहाँ पे जो वेजिटेशन होती है वो भी थोड़ी सी कंपैरेटिवली थिक होती है। अब आप पूछोगे सर सदर्न वाले स्लोप में ज़्यादा रेनफॉल क्यों होता है? देखिए ये सारा खेल होता है सनलाइट का होता है। यू वेरी वेल नो कि सन कभी भी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर नहीं जा सकता, इसीलिए जो हिमालय के सदर्न स्लोप्स होते हैं यहाँ पे सनशाइन ज़्यादा होती है, यहाँ पे सनलाइट ज़्यादा पड़ती है, तो उस वजह से यहाँ की जो वेजिटेशन है थोड़ी सी ज़्यादा थिक होती है। क्योंकि वेजिटेशन को ग्रो करने के लिए क्या चाहिए, उसको चाहिए फोटोसिंथेसिस करना पड़ेगा। फोटोसिंथेसिस मतलब उसको सनलाइट चाहिए। तो सदर्न स्लोप पे हिमालय के ज़्यादा सनलाइट होती है, इसलिए वहाँ की वेजिटेशन थोड़ी सी ज़्यादा थिक होती है एज कंपेयर टू नदर्न वाला, ठीक है। कहता है at higher altitudes mosses and the lichens are also found as a tundra vegetation. तो जब आप पहाड़ की भैया बिल्कुल चोटी पे चले जाओगे तो वहाँ पे तो टेम्परेचर भी एक्सट्रीमली लो होता है, प्रेसिपिटेशन भी वहाँ पे जो होती है थोड़ी बहुत वो, अ, जो होती है वो आपकी स्नोफॉल की फॉर्म में ही होती है, तो इसीलिए वहाँ की जो, अ, सोइल है वो बिल्कुल भी यंग होती है, डेवलप नहीं होती है। तो लाइकन्स वगैरह कुछ काई वाई, अ, मोसिस वगैरह आपको वहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा खेल है। तो ऑल्टीट्यूडनली जैसे जैसे आप पहाड़ों में जाते हो आपको डिफरेंट तरह की वेजिटेशन देखने को मिलती है, from deciduous to temperate to tundra, है ना, वो रेंज थोड़ी यहाँ पे पाई जाती है। तो ये तो हो गया आपका हिमालय वाला scene. Now let's move to the other, uh, vegetation of the mountain vegetation which is there in the southern, uh, India. Southern India की हम जो बात करते हैं तो I am talking about, uh, Nilgiri, I am talking about the Western Ghat and all that. And we very well know that कि पेनिनसुलर जो इंडिया है हमारा, this is not as high as mountain, Himalayan mountains. Himalayan mountain तो बहुत हाई होती है ना, लेकिन इनकी जो हाइट होती है वो 1500 मीटर के आसपास होती है। तो समझ सकते हो आप, यहाँ पे स्नोफॉल तो नहीं होता होगा, इसका मतलब टुंड्रा वेजिटेशन तो वहाँ पे मिलेगी नहीं। उसके अलावा जो दूसरी वेजिटेशन होती है वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं है जितनी हिमालय के अंदर पाई जाती है। तो हम बेसिकली यहाँ पे वेस्टर्न घाट की बात करते हैं, विंध्या की बात करते हैं और नीलगिरीज की बात करते हैं। कहता है fifteen hundred, fifteen hundred meter and above of the sea level, vegetation is temperate in the higher regions.
And sub tropical on the lower regions, ठीक है, क्योंकि हाइट के हिसाब से होता है। और सदर्न इंडिया में you very well know कि टेम्परेचर भी कंपेरेटिवली ज़्यादा होता है as compare to northern India, तो वो भी यहाँ पे फ़र्क पड़ता है। बहुत एक्सट्रीम कंडीशंस वहाँ पे नहीं होती हैं, विंटर में टेम्परेचर माइनस में नहीं जाता है और समर में भी टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा कंपेरेटिवली हाई रहता है हिमालय के, है ना। तो उसकी वजह से वहाँ की जो वेजिटेशन है वो भी अलग तरह की होती है। जैसे वेस्टर्न घाट में Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, temperate forest are called sholas in the Nilgiri. Nilgiri में इनका खास नाम होता है टेम्परेट फॉरेस्ट का, उसे शोला कहा जाता है। उसके बाद अन्नामलाई हिल्स और पलानी हिल्स भी वहाँ पे पाई जाती हैं, वहाँ पे भी ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। आ, कहता है some of the other trees, कुछ वेजिटेशन के यहाँ पे इन्होंने नाम दिए हैं, स्पीसीज के नाम दिए हैं, जैसे आपका मंगलोनिया हो गया, लोरेल हो गया, सिंचोना हो गया, वोटल वगैरह, ये सब आपको वहाँ पे पाए जाते हैं। तो थोड़ा सा आप इसको भी याद करना है। अब ये जो सारी डिटेल मैं यहाँ पे आपको दे रहा हूँ, डेफिनेटली आपको याद करना है, क्योंकि NCERT के अंदर जो आपको इन्फॉर्मेशन दे रखी है ये आपको ये एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है, ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा डिटेल आपको इधर उधर से मिलती है तो डेफिनेटली वो भी आप याद कर लीजिए, ठीक है। अगली जो हमारे पास फॉरेस्ट होते हैं वो होते हैं लिटोरल फॉरेस्ट या स्वम्प फॉरेस्ट। बेसिकली वो फॉरेस्ट वो वाले फॉरेस्ट होते हैं जहाँ पे वेटलैंड पाई जाती है, जहाँ पे वाटर लॉग कंडीशंस पाई जाती हैं, ये उसकी बात करता है, ठीक है। तो क्या कहता है कि हमारा जो India has a rich variety of the wetland habitat, about 70% of this comprises area under the paddy cultivation. तो जहाँ पे चावल की खेती की जाती है, क्योंकि वहाँ पे क्या है, वाटर जो है लैंड वो वाटर के नीचे रहती है, क्योंकि पैडी कल्टीवेशन के लिए आपको ज़्यादा इरिगेशन करना पड़ता है, है ना। तो 70% जो हमारे यहाँ पे लिटोरल और स्वम्प फॉरेस्ट पाए जाते हैं या वो वेजिटेशन पाई जाती है, वो आपका पैडी कल्टीवेशन के अंदर में ही आती है, जिसका एरिया होता है 3.9 मिलियन हेक्टेयर। अब यहाँ पे जैसे दो साइट हैं, एक इसने बताया है कि चिल्का लेक जो कि उड़ीसा में है, हम लोगों ने कल भी किया था। एक हमारे पास क्योलाडियो नेशनल पार्क है जो कि राजस्थान में पाया जाता है। These are two protected waterfowl habitat under the convention of wetland of the international importance, Ramsar convention के अंदर आती है, तो इसको जो है स्पेशल प्रोटेक्शन मिला हुआ है। और भी इंडिया के अंदर बहुत सारी रामसर साइट्स हैं, अभी मेरे ख्याल से इंडिया के अंदर लगभग 44 रामसर साइट्स हैं, ठीक है। तो वो भी आपको थोड़ा सा याद करना है एग्जाम के लिए, क्योंकि वो पूछ सकता है। स्पेशली जो नए वाली हैं वो आपको याद करनी है, जिसको अभी लेटेस्ट स्टेटस मिला है, और जो पुरानी है लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो भी आपको यहाँ पे याद करनी है। स्पेशली वो वेटलैंड आपको ज़रूर याद करनी है जो किसी ना किसी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर में आती है या टाइगर रिजर्व के अंदर आती है, वो अगर आप याद कर लोगे तो एग्जाम में वहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। उसके अलावा कहता है कि इंडिया की जो वेटलैंड है इसको आठ कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। तो वो कैटेगरी कौन कौन सी आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। जो पहली कैटेगरी है वो है reservoirs of the Deccan plateau, है ना, डेक्कन प्लेटू वाले रीजन के अंदर जो कुछ लगून्स वगैरह पाए जाते हैं उसके बारे में बात कर रहा है। दूसरा जो है सलाइन एक्सपेंसेस, यानी कि जो आपका गुजरात में, राजस्थान में, है ना, गल्फ ऑफ कच्छ के अंदर, कच्छ के अंदर जो आपको सोल्ट लेक्स पाई जाती हैं, जैसे सांभर लेक वहाँ पे पाई जाती है, और भी बहुत सारे सोल्ट लेक्स वहाँ पे पाई जाती हैं, उसके बारे में बात करता है। तो सेकंड वेटलैंड हमारा वो हो गया। सेकंड थर्ड जो वेटलैंड होता है वो होती है फ्रेश वाटर लेक्स होती हैं, जो कि आपके गुजरात वगैरह में, राजस्थान में फ्रेश वाटर लेक पाई जाती हैं। उसके अलावा जो हमारा डेल्टा वेटलैंड हो गया, जैसे इंडिया का जो चिलिका लेक वगैरह है ना, तो इसके बारे में बात करता है। अगली जो है fresh water marshes in the Gangetic plain, Ganga plain में जो फ्रेश वाटर के जो पाई जाती हैं रामसर साइट्स वगैरह, वेटलैंड या लेक्स वगैरह, उसके बारे में बात कर रहा है। Flood plains of the Brahmaputra river के अंदर बहुत सारा फ्लड आता है, तो उसके बारे में वो वाली जगह हो गई। अगली जो हमारे पास है वो है lakes and rivers of the mountain region of the Kashmir and Ladakh में, है ना, पेंगोंग सो लेक आपके पास वहाँ पे है, वुलर लेक है, डल लेक है, उनके बारे में बात करता है। द मैंग्रोव फॉरेस्ट जो आपका मैंग्रोव एरिया में पाए जाते हैं ना, अंडमान निकोबार वगैरह में या फिर आपका सुंदरबन डेल्टा वगैरह में पाए जाते हैं, तो उसके बारे में बात कर रहा है। तो ये जो है हम लोगों ने इसको अलग तरीके से इस तरह से कैटेगराइज हम कर सकते हैं। और डेफिनेटली बात है कि जो मैंग्रोव फॉरेस्ट आपके पाए जाते हैं, अब देखिए मैंग्रोव फॉरेस्ट कहाँ पे पाए जाते हैं, ना तो ये बहुत ज़्यादा, ना तो ये फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं और ना ही ये आपके सॉल्ट वाटर में पाए जाते हैं। आपके जो मैंग्रोव होते हैं जो कोस्टल एरिया में, वो कहाँ पे सर्वाइव करते हैं, वो सर्वाइव करते हैं ब्रैकिश वाटर के अंदर सर्वाइव करते हैं। ब्रैकिश वाटर का मतलब होता है mixture of salt water and the fresh water, ठीक है। तो और क्योंकि जो यहाँ पे जो पेड़ होते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो सोल्ट का कंटेंट होता है वाटर में काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए मैंग्रोव फॉरेस्ट की ये खास कैटेगरी होती है कि वो सोल्ट टॉलरेंट होते हैं, है ना। पानी के अंदर अगर सोल्ट कंटेंट ज़्यादा होता है तब भी वो सर्वाइव कर सकते हैं। तो खास तरह के पेड़ होते हैं मैंग्रोव वाले फॉरेस्ट, ये आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, ठीक है। तो ये ब्रैकिश वाटर है, फ्रेश वाटर नहीं है, तो यहाँ पे वो आराम से सर्वाइव कर सकते हैं। चलिए, कहता है इंडिया के अंदर जो मैंग्रोव फॉरेस्ट होते हैं वो कितने एरिया में है, 6740 स्क्वायर किलोमीटर, जो कि दुनिया के टोटल मैंग्रोव फॉरेस्ट का 7% एरिया होता है। अंडमान निकोबार में पाया जाता है, सुंदरबन वेस्ट बंगाल में, महानदी गोदावरी कृष्णा के डेल्टा में पाया जाता है। उसके अलावा आपका जो गुजरात में जो कच्छ वाली कोस्ट है वहाँ पे पाया जाता है, पौंडीचेरी वाली कोस्ट में भी पाया जाता है, इवन आपका जो आ, जो तमिलनाडु वाला कोस्ट है, ठीक है, वहाँ पे भी ये पाया जाता है। तो ये चीज़ें होगी आपकी वेजिटेशन को लेकर। So these are the four types of forest that are found in India. So we have seen evergreen forest, we have seen deciduous forest, we have also seen the mountain forest, then we have also seen the thorny forest, and finally we have seen the swamp and the littoral type of forest. ये लोकेशन आपको पता होगी, दो चार स्पीसीज अगर आपको याद करनी है आप कर सकते हो, आती भी है एग्जाम में। इतना आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से मेरे ख्याल से मोर देन सफिशियंट है, इतना कर लोगे तो that would be enough for you. अब बात करते हैं forest in India. Forest in India according to the latest state report, India का जो टोटल फॉरेस्ट कवर है वो है 23.28%। देखिए ये जो डेटा वगैरह है ना, देखिए वो क्या होता है कि हर दो साल में हमारी जो फॉरेस्ट रिपोर्ट होती है वो आउट होती है, उसके हिसाब से जो फॉरेस्ट का डेटा होता है आपको वो अपडेट करना रहता है अपने एग्जाम के हिसाब से, तो उसको आप अपडेट कर लेना। ये जो डेटा दिया हुआ थोड़ा सा पुराना है डेफिनेटली, बट ठीक है, आप समझ, कॉन्सेप्ट आपको समझ में आना चाहिए, डेटा आप खुद अपडेट कर सकते हो। तो फॉरेस्ट एरिया जो इंडिया में होता है वो होता है नोटिफाइड एरिया, ठीक है, जिसको फॉरेस्ट लैंड डिक्लेयर कर दिया जाता है। देखिए किसी भी जगह को अगर हम लोग फॉरेस्ट एरिया डिक्लेयर कर देते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वहां पे आपको पेड़ मिलेंगे ही मिलेंगे। ऐसा भी बहुत बार होता है कि कोई लैंड फॉरेस्ट लैंड डिक्लेयर्ड होती है, उसके बावजूद भी वहां पे पेड़ नहीं होते हैं, मतलब उसको स्टेट गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया है।
तो आप उस पर वहां पे कोई और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी नहीं कर सकते, because that particular area is declared as the forest land. तो उसके बारे में ये बात करता है, कहता है तो जो नोटिफाइड एरिया होता है, जो फॉरेस्ट एरिया होता है, उसको फॉरेस्ट एरिया डिक्लेयर किया जाता है irrespective of the existence of tree. लेकिन जो एक्चुअल फॉरेस्ट कवर होता है वहां पे एक्चुअली में आपके जंगल पाए जाते हैं और उनकी कनोपी भी होती है। देखिए कनोपी का मतलब होता है, जैसे ये पेड़ है ना, तो ये जो है पेड़ का कवर है, तो ये जो पेड़ है, ठीक है, इसके जो ये कवर होता है ना दोस्तों, इसको ही कहा जाता है कैनपी, ठीक है। कैनपी का मतलब एक तरह से आप समझ सकते हो कि जो मुकुट होता है सर का, तो ऊपर जब हेलीकॉप्टर से सैटेलाइट से देखते हो ना, तो ये आपको कवर एक दिखाई देता है, ग्रीन कवर दिखाई देता है, इसे कहते हैं कैनपी। तो एक्चुअल जो फॉरेस्ट कवर होता है वहां पे एक्चुअली में फॉरेस्ट होते हैं। तो जो आपका जो फॉरेस्ट लैंड होता है या जो नोटिफाइड लैंड होता है वो स्टेट रेवेन्यू डिपार्टमेंट के द्वारा डिक्लेयर किया जाता है, ठीक है। जबकि जो एक्चुअली में फॉरेस्ट कवर होता है वो एरियल फोटोग्राफी वगैरह से, सैटेलाइट वगैरह से पिक्चर्स वगैरह ली जाती हैं। तो according to Indian state of the forest report 2011, India में जो एक्चुअली फॉरेस्ट कवर है वो कितना है, 21.05%। अब इस 21.05% में से जो आपका 12.29% है वो है डेंस फॉरेस्ट, लेकिन जो आपका 8.75% है वो है आपका ओपन फॉरेस्ट। ओपन फॉरेस्ट में जो कैनोपी है वो लेस देन 50% होती है और थिक वाले में मोर देन 50% होती है। कहता है both forest area and the forest cover vary from state to state, state to state vary करता है। लक्षद्वीप के अंदर जो है 0% फॉरेस्ट एरिया है, वहीं अंडमान निकोबार के अंदर 86.93% जो है वो फॉरेस्ट कवर पाया जाता है। कहता है मोस्ट ऑफ द स्टेट्स, जो नॉर्थ इंडिया में ज़्यादातर स्टेट हैं वहाँ पे 10% से भी कम फॉरेस्ट एरिया होता है, जैसे राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली वगैरह में, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर फॉरेस्ट को एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए, इंडस्ट्री के लिए, रेजिडेंशियल एरियाज वगैरह के लिए क्लियर कर दिया गया है। लेकिन अभी भी जैसे नॉर्थ ईस्ट इंडिया है या सेंट्रल इंडिया है, वहाँ पे अभी भी ठीक ठाक फॉरेस्ट पाया जाता है, ठीक है। उसके अलावा 10 टू 20% जहाँ पे फॉरेस्ट कवर पाया जाता है, जैसे तमिलनाडु हो गया आपका, वेस्ट बंगाल हो गया, पेनिनसुलर इंडिया में आपका जो जो है तमिलनाडु को दादरा नगर हवेली वगैरह को अगर आप छोड़ के चले जाओ तो 20 टू 30% आपको वहाँ पे फॉरेस्ट एरिया देखने को मिलता है। उसके अलावा नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट्स हैं हमारे, ठीक है, आपके आसाम हो गया, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, वहाँ पे 30% से भी ज़्यादा फॉरेस्ट कवर पाया जाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें होंगी। उसके अलावा कहता है there is a lot of variation in the actual forest cover which ranges between nine to five six percent in the Jammu and Kashmir, eighty four point in the Andaman Nicobar. तो मतलब वही बात कर रहा है कि इंडिया के अंदर फॉरेस्ट का एरिया जो है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। कहीं पे बहुत ज़्यादा थिक फॉरेस्ट पाए जाते हैं, कहीं पे 80% से ज़्यादा फॉरेस्ट पाए जाते हैं और कहीं कहीं पे जो है वो 10% से भी कम फॉरेस्ट पाए जाते हैं। अगर आप जैसे हरियाणा की बात करो, पंजाब की बात करो, तो वहाँ पे आपको 3-4% ही फॉरेस्ट कवर देखने को मिलता है। तो क्योंकि वहाँ पे ज़्यादातर हम लोगों ने साफ सफाई कर दी है पूरी तरह से, तो इसलिए हम उसको कंजर्व करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारा एनवायरनमेंट की इकोलॉजी को बैलेंस करने के लिए फॉरेस्ट का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अगर किसी भी कंट्री में इकोलॉजिकल बैलेंस मेंटेन करना है तो वहाँ पे कम से कम इंडिया के हिसाब से अगर आप बात करें तो 23% ओवरऑल फॉरेस्ट कवर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारी जो इकोनॉमी होती है, हमारी जो सोसाइटी होती है, उसको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा you know help करते हैं। तो इंडिया में जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रपोज किया national level forest conservation policy and adopted the forest policy in 1952 which was further modified in 1988। मतलब ऐसा नहीं है कि सरकार इसको इग्नोर करती है, सरकार इग्नोर नहीं करती, सरकार टाइम टू टाइम पॉलिसी भी लेके आती है। सबसे पहली पॉलिसी हम लोग 1952 में लेके आए थे, उसके बाद उसको 1988 में हम लोगों ने जो है उसको मॉडिफाई किया था, ठीक है। तो फॉरेस्ट पॉलिसी का एक्चुअली एम क्या है, इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस होता है कि इंडिया का जो टोटल परसेंटेज एरिया है, ज्योग्राफिकल एरिया, 33% को हम लोग फॉरेस्ट कवर के अंदर में लेके आएंगे। तो मेरे मुंह से शायद पहले 23 निकल गया था, एक्चुअली वो 33 है, ठीक है। उसके अलावा एनवायरमेंटल स्टेबिलिटी को यहाँ पे इंश्योर करना है। उसके अलावा जो नेचुरल हेरिटेज होता है कंट्री का उसको भी कंजर्व करना है। उसके अलावा जो सोइल इरोजन होता है उसको भैया चेक करना है, लिमिट करना है। फॉरेस्ट एरिया को ओवरऑल इंक्रीज करना है, सोशल फॉरेस्ट्री को इंक्रीज करना, एफॉरेस्टेशन को बढ़ावा देना है, मतलब पेड़ पौधे लगाइए आप, उसके बारे में बात करता है। उसके अलावा कहता है कि प्रोडक्टिविटी है जो फॉरेस्ट की, उसको जैसे लकड़ियाँ हो गया, फ्यूल फूड फोडर वगैरह हो गया, उसको इंक्रीज करना है। और मैसिव लेवल पे जो है पीपल मूवमेंट जनरेट करना है, मतलब लोगों के अंदर अवेयरनेस लेके आना है कि भैया फॉरेस्ट को बचाइए, ठीक है। तो उसके बारे में बात करता है। तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो कंजर्वेशन पॉलिसी है उसके अंदर जो है हम लोगों ने कई सारे इनिशिएटिव ले रखे हैं। और जैसे पहला हो गया हमारा सोशल फॉरेस्ट्री। सोशल फॉरेस्ट्री का मतलब देखिए क्या होता है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सोशल और फॉरेस्ट्री। सोशल मतलब जब जहाँ पे लोकल कम्युनिटी होती है, अर्बन एरियाज, रूरल एरियाज, यहाँ के जो लोग होते हैं, जब आप उनको भी एंगेज करते हो इन फॉरेस्ट को कंजर्व करने वाली पॉलिसीज में, तो that policy is called your forest social forestry. तो मतलब management and protection of forest and afforestation on the barren land, तो जो खाली पड़ी हुई जमीन होती है वहां पे, with the purpose of helping in the environmental, social and the rural development. तो गांव की तरक्की होगी, सोसाइटी की तरक्की होगी, एनवायरमेंट डिग्रेडेशन कम होगा, तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, फॉरेस्ट एरिया जो ऑलरेडी हमारे पास है उनको प्रोटेक्ट करिए, और जो बैरन लैंड है, जो खाली ज़मीनें पड़ी हुई हैं, वहां पे आप जो है पेड़ पौधे लगाइए, बेसिकली उसके बारे में बात करता है। The national commission on agriculture 1976 में इंडिया में जो सोशल फॉरेस्ट्री है उसको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहली होती है अर्बन फॉरेस्ट्री, दूसरी होती है रूरल फॉरेस्ट्री और तीसरी होती है फार्म फॉरेस्ट्री। तो ये सोशल फॉरेस्ट्री के तीन टाइप होते हैं। अब जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है तो कोई ज़्यादा यहाँ पे दिमाग लगाना नहीं है। अर्बन फॉरेस्ट्री का मतलब होता है कि जो हम लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, हम लोगों ने यहाँ पे raising and the management of the trees on the public and the privately owned land in and around the urban centre. मतलब जो सिटीज़ वगैरह हैं वहाँ पे पार्क वगैरह हो गए, आपके जो रोड साइड जगह खाली पड़ी रहती है, ग्रीन बेल्ट होती है, इंडस्ट्रियल और कमर्शियल जो एरिया होता है, वहाँ पे बेसिकली आपने पेड़ पौधे लगाने हैं। That is the meaning of urban forestry. Rural forestry को बताने की जरूरत नहीं है। रूरल फॉरेस्ट्री जो है एग्रो फॉरेस्ट्री का आप इस कंसिडर कर सकते हो, कम्युनिटी फॉरेस्ट्री होती है।
एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब क्या होता है कि जैसे जब किसान होते हैं तो अपने खेत में वो डेफिनेटली गेहूँ या सब्जियाँ वगैरह कुछ ना कुछ तो उगाते ही होंगे, लेकिन अपने खेत में जो है उस खेत के आसपास आप पेड़ पौधे भी लगा सकते हो, that is the agro forestry. ठीक है, तो agro forestry is raising the trees of the agriculture crop on the same land inclusive of the waste patches, it combines forestry with the agriculture. ठीक है, और तो आप वो कर सकते हो, that is the meaning of agro forestry, मतलब एग्रीकल्चर के साथ साथ फॉरेस्ट्री करनी है। कम्युनिटी फॉरेस्ट्री का मतलब होता है जैसे गाँव में कुछ ज़मीनें खाली पड़ी होती हैं, टेम्पल मंदिर वगैरह की ज़मीन होती है, रोड साइड के आसपास जो एरिया होता है, कनाल्स वगैरह होती हैं, वहाँ पे आप जो है पेड़ पौधे लगा सकते हो, रेलवे लाइन के आसपास में लगा सकते हो। तो this is called your community forestry. Community forestry से पूरी पूरी कम्युनिटी को फायदा होता है। आप वहाँ पे जो कुछ प्रोडक्ट्स होते हैं या फ्रूट्स वगैरह होते हैं वो आप आपको मिल सकते हैं, या फिर जो लकड़ियाँ वगैरह होती हैं वो आपको मिल सकती हैं। उसके अलावा जो ये फॉरेस्ट जब आपकी सोइल के आपके जो अंडरग्राउंड वाटर होता है उसको रिचार्ज करते हैं तो उसका बेनिफिट पूरी कम्युनिटी को मिलता है, है ना। तो ये बहुत सारे फायदे जो है कम्युनिटी फॉरेस्ट्री के आपको देखने को मिलते हैं। और क्योंकि पूरी की पूरी कम्युनिटी इनकी देखभाल करती है तो डेफिनेटली सभी को ये बेनिफिट भी पहुंचाती है। चलिए आगे जो हमारे पास आती है दोस्तों वो होती है हमारे पास फार्म फॉरेस्ट्री। देखिए फार्म फॉरेस्ट्री का मतलब क्या है? फार्म फॉरेस्ट्री का मतलब यह है कि जहां पे फार्मर्स जो है वो अपनी फसल के साथ साथ पेड़ पौधे भी उगाते हैं, मतलब पेड़ भी लगाते हैं for the commercial and the non commercial purpose. ठीक है, तो जैसे आपने फ्रूट के पेड़ लगा लिए, अब वो कमर्शियल पर्पस के लिए भी आप लगा सकते हो, नॉन कमर्शियल पर्पस के भी लगा सकते हो। जैसे मैंने गवावा के पेड़ लगाए तो वहाँ से जो अमरूद मिलेंगे आपको, आप उसको मार्केट में भी बेच सकते हो, खुद भी कंज्यूम कर सकते हो, है ना। So that is the meaning of farm forestry. Forest department of the various state distribute seedlings, तो अलग अलग स्टेट के जो you know forest departments होते हैं वो किसानों को बीज वगैरह फ्री में ही बांटते हैं आ, उसके लिए, है ना, एग्रो उसकी फॉरेस्ट फॉरेस्ट्री के लिए। तो वो सारी चीज़ यहाँ पे बता रखी है। Now let's move to the wild life of India. अब देखिए इतनी डिफरेंट तरह का इंडिया में वेजिटेशन पाया जाता है, इतनी डिफरेंट तरह की वैरायटी जो है इंडिया में पाई जाती है, क्लाइमेट हो, सोइल हो, वेजिटेशन हो एंड ऑल दैट, तो डेफिनेटली डिफरेंट तरह की वाइल्ड लाइफ भी पाई जाएगी, है ना। तो मैं यहाँ पे एनिमल लाइफ की बात करता हूँ। तो wild life of India is a great natural heritage, है ना। इट इज एस्टिमेटेड दैट कि दुनिया का चार से परसेंट जो टोटल जो प्लांट और एनिमल स्पीसी है वो कहाँ पाया जाता है, वो इंडिया में पाया जाता है, कि जो कि एक बहुत बड़ी बात है। चार से पाँच परसेंट, इवन आप ज़्यादा भी बोल सकते हो, छः सात परसेंट तक भी बोल सकते हो, ठीक है, वो इंडिया में पाया जाता है। क्यों पाया जाता है? क्योंकि because of the diversity in India. लेकिन कुछ समय से हम लोग उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं because of the human activity. चाहे आप इंडस्ट्रियलाइजेशन समझ लीजिए, ट्रांसपोर्टेशन समझ लीजिए, अर्बनाइजेशन समझ लीजिए, है ना, उसको हम लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा हम लोगों ने उसको डिस्ट्रॉय भी कर दिया है। तो वाइल्ड लाइफ के डिक्लाइन होने के सबसे मेजर कारण क्या है? Industrial and the technological advancement, already हम लोग बात कर चुके हैं कि जिसकी वजह से हम लोग अपने फॉरेस्ट रिसोर्सेज को एक्सप्लोइट कर रहे हैं।
ज़्यादा से ज़्यादा लैंड को एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है। पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो फूड की डिमांड बढ़ेगी, फूड की डिमांड बढ़ेगी तो एग्रीकल्चर एरिया आपको बढ़ाना पड़ेगा। तो जो जंगल वगैरह होते हैं उसकी कटाई हम लोगों ने शुरू कर दी है। ह्यूमन सेटलमेंट भैया घर वर बनाने के लिए, रोड्स के लिए, माइनिंग के लिए, वो सब हम लोग उसका यूज़ करते हैं, है ना। ग्रेजिंग जो है एनिमल वगैरह को चराया जाता है, ठीक है, क्योंकि मिल्क की डिमांड बढ़ गई है तो उसकी वजह से ज़्यादा एनिमल्स भी रखने पड़ते हैं, तो उसके लिए भी जंगलों की कटाई वगैरह की जाती है। और जो इलीगल हंटिंग होती है और स्पोर्ट्स वगैरह के लिए भी लोग कई बार जानवरों को मार देते हैं, so that is a very sad incident here. और फॉरेस्ट फायर होती है, जंगलों वगैरह में आग लग जाती है ना, that is also a reason why wild life is declining in India, right. तो अब वाइल्ड लाइफ जब डिक्लाइन हो गई है तो इसको प्रेजर्व भी करना है, कंजर्व भी करना है, तो उसके लिए हम लोगों ने क्या किया, देखिए इंडिया में वाइल्ड लाइफ की रिस्पेक्ट हमेशा से ही की जाती है, राइट। आज जब आप हिस्टोरी की बात करो, आप जब हमारे रिलीजियस टेक्स्ट की बात करते हो, बहुत सारे पेड़ पौधों को या जानवरों को, इंडिया में जो हिंदू गॉड्स होते हैं आप उनको देख लीजिए, हर हिंदू गॉड का एक अपना एनिमल होता है। जैसे शिव जी का जो है बुल होता है, है ना, जो शक्ति होती हैं, वैष्णो देवी होती हैं, उनका एक लायन होता है। तो कितनी ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती है। और जैसे पीपल का पेड़ हो गया, बरगद का पेड़ हो गया, तुलसी का पेड़ हो गया, इनको आज भी पूजा जाता है। तो इंडिया में रिलीजियसली और कल्चरली अगर आप देखें तो जैसे पंचतंत्र की कहानियाँ हैं, जंगल बुक्स वगैरह हैं, तो वाइल्ड लाइफ को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पे दी गई है। लेकिन इंडिया में लीगल तौर पे जब हम लोग आज़ादी के बाद जब हम लोगों ने इसको शुरू किया तो 1972 में हम लोगों ने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बनाया और वहाँ से कुछ जो है लीगल चीज़ें हम लोगों ने अपनी वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए शुरू किया, राइट। तो जो सबसे पहले हम लोगों ने शुरू किया था वो तो आपको पता ही है कि हम लोगों ने प्रोजेक्ट टाइगर यहाँ पे चलाया था, ठीक है। तो बहुत सारे नेशनल पार्क्स वगैरह को, सेंचुरीज़ को हम लोगों ने you know conservation करने के लिए उनको डिक्लेयर किया और बहुत सारी वाइल्ड लाइफ को भी हम लोगों ने यहाँ पे प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया। और अगर आप उसको नुकसान पहुँचाते हो तो डेफिनेटली आपको पनिशमेंट भी दिया जाता है। There are 103 national parks, 535 wild life sanctuaries India में पाई जाती हैं, लेकिन ये आपको क्या करना है, इसको आपने अपडेट करना है, ठीक है। वो सारी चीज़ें हो गई। प्रोजेक्ट टाइगर इंडिया में 1973 में चलाया गया, प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में चलाया गया, ठीक है। प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कहाँ से हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी आपकी जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि उत्तराखंड के अंदर पड़ता है। ये भी आजकल काफ़ी न्यूज़ में है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए, क्योंकि जो प्रोजेक्ट जो टाइगर होता है वो आपकी जो फूड चेन के अंदर सबसे टॉप पे होता है, और अगर आप टॉप वाले जो प्रेडेटर को, अगर टॉप वाले कंज्यूमर को अगर आप प्रोटेक्ट करते हो तो इससे पता चलता है कि आपका इकोलॉजिकल बैलेंस बना हुआ है। And thanks to this project tiger and other steps which were taken to conserve the project tiger in India, India में टाइगर्स की पॉपुलेशन लगातार इंक्रीज हो रही है, which is a good news, ठीक है। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, आपको एक सर्वे भी दिखाता हूँ। हाँ देखिए, 2006 में इंडिया में लगभग 1400 के लगभग टाइगर हुआ करते थे, 2010 में बढ़ के 1700 हो गए। उसके बाद 2018 में आप देख सकते हो इनकी पॉपुलेशन बढ़ के लगभग 3000 के लगभग हो गई है। इसका मतलब है कि प्रोजेक्ट टाइगर जो है वो काफ़ी सक्सेसफुल है। तो जो सरकार स्टेप्स उठा रही है टाइगर को कंजर्व करने के लिए, काफ़ी सक्सेसफुल है। मध्य प्रदेश में आप देख सकते हो बहुत सारे टाइगर हैं 526, कर्नाटका में 524, उत्तराखंड में 442, ठीक है, और भी दूसरे स्टेट्स में देख सकते हो। तो टाइगर वाला जो है वो इंडिया में काफ़ी अच्छा इंप्रूव हो रहा है, तो it's it's a good news. 1992 में हम लोगों ने प्रोजेक्ट एलिफेंट भी चलाया था, बिकॉज एलिफेंट जो है वो इंडिया का हेरिटेज एनिमल है, तो भैया इसको भी प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा प्रोजेक्ट हंगुल हम लोगों ने चलाया, क्रोकोडाइल ब्रीडिंग प्रोजेक्ट भी हम लोगों ने चलाया है ना, और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट इंडिया ने छोटे चला रखे हैं। तो ये आपका एक्चुअली एनवायरनमेंट और इकोलॉजी वाला टॉपिक है, जब हम लोग वहाँ पे उसको करेंगे तो अच्छे से डिटेल में उसको करेंगे, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व भी इंडिया में बहुत सारे हैं, तो यूनेस्को का एक प्रोग्राम होता है जिसे मैन एंड बायोस्फीयर कहते हैं, उसके तहत हम लोगों ने बायोस्फीयर रिजर्व भी डिक्लेयर कर रखे हैं। इंडिया में टोटल अट्ठारह बायोस्फीयर रिजर्व पाए जाते हैं, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व का मेन मकसद पता क्या होता है? इसका मकसद होता है कि पहली बात तो कंजर्वेशन करना, एक होता है डेवलपमेंट करना और एक होता है लॉजिस्टिक, मतलब रिसर्च वगैरह पर्पज़ के लिए। तो बायोस्फीयर का मतलब ये नहीं है कि हम लोगों ने वहाँ पे आ, मतलब अगर किसी एरिया को बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया है तो वहाँ पे हम लोग एक्टिविटी नहीं कर सकते, no, that is not the purpose of biosphere reserve. Biosphere का मतलब रिजर्व का पर्पज़ ये होता है कि वहाँ के जो लोकल पॉपुलेशन है, जो लोग रहते हैं, उनको नेचर के साथ बैलेंस बना के चलना है, मतलब ताकि वहाँ पे जो लोग रहते हैं उनकी नीड्स भी पूरी हो जाए और वहाँ पे जो फॉरेस्ट वगैरह है, जो हमारा इकोसिस्टम है, उसको भी हम लोग कंजर्व कर सकें। So that is the basic purpose of this biosphere reserve. अगर इंडिया इंडिया में बायोस्फीयर रिजर्व को देखो तो ये आपको देखिए लिस्ट दिया हुआ है, नीलगिरी, नंदा देवी, मानस, सुंदरबन, पंचमढ़ी, अचानकमार, ठीक है, कोल्ड डेजर्ट, शेषाचलम एंड पन्ना वगैरह। तो इसकी भी एक लिस्ट आपको पता होनी चाहिए। तो इंडिया के अंदर भैया कितने बायोस्फीयर पाए जाते हैं, कहाँ पे कौन सी स्टेट में पाए जाते हैं, उसकी कुछ करेक्टरिस्टिक्स, वहाँ पे कुछ एंडेंजर्ड स्पीसीज अगर पाए जाते हैं, ये सब डिटेल आपको याद होनी चाहिए। तो इंडिया के अंदर जो अठारह बायोस्फीयर रिजर्व है आप उसको क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो। आपके NCERT के अंदर भी कुछ दिए हुए हैं, सारे तो नहीं दिए हुए हैं बट जितने दिए हुए आप देख सकते हो। यहाँ पे सिमलीपाल है, पंचमढ़ी है, नीलगिरी है, ठीक है, नोकरेक एंड ऑल दैट, ये आप सब देख सकते हो। तो कुछ बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में इसने हल्की फुल्की इन्फॉर्मेशन दे रखी है, जैसे नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है, इसको 1986 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था एज ए बायोस्फीयर रिजर्व। और कौन कौन सी जगह को ये कवर करता है, कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को ये कवर करता है, जैसे वेनाड, नागरहोल है ना, बांदीपुर, मुदुमलाई। मुदुमलाई को तो अभी टाइगर रिजर्व भी डिक्लेयर कर दिया गया है। ये सब इस एरिया को कवर करता है। साइलेंट वैली भी इसके अंदर ही आता है। तो 5520 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करता है। कुछ खास स्पीसीज आपको यहाँ पे पाई जाती हैं, जैसे लायन टेल्ड मकाक, नीलगिरी ताड़, है ना। देखिए इसके डायग्राम को दिखाता हूँ। देखिए ये जो है ये लायन टेल जो है मकाक है और ये नीलगिरी ताड़ है, वहाँ पे पाया जाता है। और नीलगिरी बायोस्फीयर के अंदर कुछ स्पेशल स्पीसीज पाई जाती हैं। मतलब यहाँ पे जो फॉरेस्ट की अगर बात करें तो भैया ड्राई, यहाँ पे सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट भी पाए जाते हैं, मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट पाए जाते हैं, ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट पाए जाते हैं, वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट भी पाए जाते हैं, ग्रासलैंड भी यहाँ पे पाई जाती हैं, स्वॉम्प्स भी यहाँ पे पाए जाते हैं। तो लगभग सभी तरह का फॉरेस्ट यहाँ पे पाया जाता है।
चलिए उसके बाद नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है जो उत्तराखंड के अंदर है। उत्तराखंड में चमोली, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, ठीक है, यहाँ पे उस डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है। यहाँ पे ज़्यादातर तो ये एक्चुअली एक टेम्परेट एरिया में पाया जाने वाला बायोस्फीयर रिजर्व है और कुछ ऑर्चिड्स यहाँ पे पाए जाते हैं, सिल्वर वीड या कुछ इंपॉर्टेंट स्पीसीज यहाँ पे पाए जाते हैं, आप इसको भी याद कर सकते हो। वैसे तो एनवायरनमेंट इकोलॉजी वाला टॉपिक है ये, ठीक है। उसके अलावा कुछ एनिमल्स की अगर हम यहाँ पे बात करें तो स्नो लेपर्ड मिलता है, black deer, brown bear, musk deer, है ना, दुनिया भर की चीज़ें भैया यहाँ पे भी पाई जाती हैं नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर में। उसके अलावा जो है सुंदरबन बायोस्फीयर रिजर्व हमारे पास है, आप you know very well, जहाँ पे गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा बनाती है तो सुंदरबन डेल्टा वहाँ पे बनता है, तो वहाँ पे बायोस्फीयर रिजर्व भी हमारे पास है। तो ये swampy delta of the river Ganga in the West Bengal है ना, तो मैंग्रोव ट्रीज यहाँ पे पाए जाते हैं और रॉयल बंगाल टाइगर लगभग 200 से ज़्यादा यहाँ पे पाए जाते हैं, which is a very good thing. उसके अलावा 170 बर्ड की स्पीसीज भी यहाँ पे पाई जाती हैं। और यहाँ का जो यू नो वेरी वेल के यहाँ का जो पानी होता है वो ब्लैकिश वाटर होता है, ना वो फ्रेश होता है ना ही वो सोल्टी होता है। तो यहाँ का जो मैंग्रोव ट्रीज़ हैं और यहाँ के जो पेड़ पौधे हैं, जो बर्ड्स हैं, उनके अंदर भी कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं कि वो ब्लैकिश वाटर के अंदर सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर उसके जैसे यहाँ पे आपका चीतल पाया जाता है, बार्किंग डियर पाया जाता है ना, तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पे पाई जाती हैं। ये हेरिट्रिया फॉर्म्स जिसे आप सुंदरी भी कहते हो, है ना, एक खास तरह का मैंग्रोव फॉरेस्ट पाया जाता है और इसीलिए इसका नाम सुंदरबन डेल्टा पड़ा है, क्योंकि because of the Sundari trees. Gulf of Mannar की अगर बात करें तो गल्फ ऑफ मन्नार आप क्लियरली देख सकते हो कहाँ पे है। देखिए ये हमारा गल्फ ऑफ मन्नार। तो बायोस्फीयर रिजर्व एक्चुअली ये जरूरी नहीं कि बायोस्फीयर रिजर्व हमेशा लैंड में ही होना चाहिए, बायोस्फीयर रिजर्व लैंड पे भी हो सकता है, वाटर में भी हो सकता है, दोनों का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। तो गल्फ ऑफ मन्नार जो है वो कुछ इसी तरह का है, कुछ लैंड पे पाया जाता है, थोड़ा बहुत पानी के अंदर पाया जाता है। तो टोटल 21 आइलैंड भी बायो गल्फ ऑफ मन्नार के अंदर जो है वो पाए जाते हैं। तो कुछ खास स्पीसीज जो यहाँ पे पाए जाते हैं वो है डुगोंग। डुगोंग तो ऑलरेडी यूपीएससी प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है शायद 2015 और 16 में। उसके अलावा जो है अलग-अलग कैटेगरी की यहाँ पे मैंग्रोव्स की कैटेगरीज भी पाई जाती हैं। So this was all about your different type of biosphere reserve, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे इतना ही। तो इस चैप्टर में हम लोग दोस्तों क्या क्या देखा, हम लोगों ने किया डिफरेंट तरह की वेजिटेशन जो इंडिया में पाई जाती है। देखिए मैंने बहुत ज़्यादा डिटेलिंग यहाँ पे आपको करवाई नहीं है क्योंकि इतने रिक्वायर्ड नहीं है, बट अगर आपको फिर भी और ज़्यादा डिटेलिंग करनी है तो कहाँ से कर सकते हो पता है आपको, आप शंकर IAS से जाके पढ़ सकते हो। लेकिन इतना ज़्यादा भी डिटेलिंग में नहीं घुसना है, एक एक वेजिटेशन एक एक स्पीसीज के बारे में नहीं जानना है क्योंकि डिटेलिंग बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से हार्डली एक या दो क्वेश्चन आता है, कई बार तो आता भी नहीं है, तो इसलिए इतनी ज़्यादा मेहनत करने का कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन कम से कम जो इन्फॉर्मेशन हमारी NCERT में दी हुई है वो तो हमारे लिए मिनिमम है। और होता क्या है ना, ये जो चीज़ें हैं लगातार करंट अफेयर्स में भी रहती हैं। कोई नया स्पीसी को हम लोगों ने ऐड कर दिया एंडेंजर्ड स्पीसीज में, या कोई बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर कुछ अगर हुआ है, कुछ अपडेशन हुई है, तो वो अपडेट आपको याद करना है from the perspective of the current affair, और वहां से आप जो है कुछ क्वेश्चंस डेफिनेटली हैंडल कर सकते हो। चलिए, so that is all for the day. Thank you very much, all the best and जय हिंद।